This is the plant taxonomy. हमारा नया टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। taxonomy की स्टडी करने से पहले आपको मैं सीधा सा बता दूं taxonomy वर्ड का मीनिंग क्या होता है। taxonomy वर्ड की बात की जाती है तो taxonomy वर्ड दो वर्ड, डिफरेंट वर्ड से मिलकर बना है, टैक्सिस एंड नोमस। टैक्सिस का सीधा सा मतलब होता है arrangement and nomos is the law. That means किसी भी ऑर्गेनिज्म का लॉफुल अरेंजमेंट क्या कहलाता है, taxonomy कहलाता है। taxonomy वर्ड जो है वो सबसे पहले एपीडी कैंडोली, एपीडी कैंडोली एक साइंटिस्ट है, उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया था और उनकी एक बुक थी जिसका नाम है यहाँ पे थ्योरीज एलिमेंटराई डी ला बॉटनी की, जिसका मॉडिफाइड फॉर्म है थ्योरी ऑफ एलिमेंट्री बॉटनी। इस बुक के अंदर इन्होंने इस वर्ड के बारे में बताया है। तो यानी कि taxonomy का अगर हम कहें कि जो एक तरीके से जो फादर हैं taxonomy के, वो एक तरीके से एपीडी कैंडोली ही को ही हम कह सकते हैं, बिकॉज taxonomy वर्ड इन्होंने ही दिया है, बट इनका अकेले का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कहा जाएगा, कंट्रीब्यूशन बहुत सारे साइंटिस्ट का है, इसलिए हम इनको फादर की कैटेगरी में नहीं रखते हैं। क्लियर बात यहाँ पे। दूसरी बात, taxonomy अगर हम स्टडी करते हैं तो taxonomy को स्टडी करने के लिए, या यूँ कहें कि किसी भी साइंस की किसी भी ब्रांच के किसी भी POINT की स्टडी के लिए कुछ ना कुछ पैरामीटर्स जो है वो फिक्स होते हैं, यानी कि हमें उन पैरामीटर्स को फॉलो करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। वही पैरामीटर्स इस taxonomy में भी बनाए गए हैं कि हाँ, अगर आप taxonomy पढ़ना चाहते हैं या पढ़ाना चाहते हैं तो आपको ये पैरामीटर्स फॉलो करने पड़ेंगे, देन ही आप उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। वो पैरामीटर्स क्या हैं हम देखते हैं। सबसे पहला जो पैरामीटर्स है वो है इसके अंदर आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन की सीधी सी बात आपको मैं बता दूं कि एक ऐसी प्रोसेस जिसमें किसी भी जीव को अनदर ऑर्गेनिज्म के साथ में आइडेंटिफाई किया जाता है और एक डिफरेंट कैटेगरी के अंदर, डिफरेंट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी के अंदर, डिफरेंट टैक्सोनॉमिक ग्रुप के अंदर उसको रखा जाता है, क्या कहलाता है, आइडेंटिफिकेशन कहलाता है। क्लियर बात है यहाँ पे। आपको मैं एग्जांपल देता हूँ इसके अंदर एक, कि हम बात कर रहे हैं plant taxonomy की, सीधा सा मतलब हमें यहाँ पे प्लांट से मतलब है, लेकिन आप किसी भी प्लांट को आइडेंटिफाई किसके बेस पे करेंगे, क्योंकि आप तो खुद एक अननोन है, मतलब एक खुद आप एक बार taxonomy पढ़ना चाहते हैं या taxonomy खुद पढ़ रहे हैं तो आपको तो पता ही नहीं होगा कि प्लांट को हम कैसे एक्सप्लेन कर पाएंगे, प्लांट को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। इसका मतलब आपको एक दूसरा ऑर्गेनिज्म पता होगा सबसे पहले, और वो बेस्ट एग्जांपल हम ले सकते हैं एनिमल्स का, यानी कि आपको एनिमल पता है, फिर आप देखेंगे कि यार ये प्लांट मतलब ये एनिमल के जैसा हमें दूसरा ऑर्गेनिज्म जो है वो एनिमल के जैसा तो नहीं लग रहा, इसका मतलब ये डिफरेंट है। तो यानी कि हमने उसको एनिमल की बेस पर आइडेंटिफाई किया है कि एनिमल तो ऐसे दिखते हैं, ये ऐसा दिख ही नहीं रहा। उसी बेस पर हम उसको क्या रखते हैं, एक अलग कैटेगरी में रखते थे। क्लियर बात यहाँ पे। सेकंड पॉइंट, जैसे ही आप उसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि हाँ ये एनिमल नहीं है, ये दूसरा ग्रुप है, तो फिर हम उसका क्या करते हैं, यहाँ पे नामकरण करते हैं। नामकरण जो है वो इंटरनेशनल जो भी रूल्स है उसके अकॉर्डिंग उसको किया जाता है। सेकंड है, फिर जैसे ही आप उसका नाम कर देते हैं, नामकरण जो भी प्रोसेस है वो करने के बाद में हम उसको क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। और क्लासीफाई क्या होता है, सीधा सा आपको मैं बता दूं, क्लासिफिकेशन जो है वो सिमिलरिटीज और डिससिमिलरिटीज यानी कि समानता और असमानता के बेस पर किया जाता है। मतलब अगर आपने इस प्लांट को एनिमल से आइडेंटिफाई करवाया है तो आप उस प्लांट की और एनिमल की समानताएं देखेंगे, उस प्लांट की और एनिमल की असमानताएं देखेंगे, और उन असमानता और समानताओं के बेस पर हम इसको क्या करते हैं, एक अलग ग्रुप में रखते हैं। क्लियर बात यहाँ पे। तो this is the identification, nomenclature, classification. Main tool यही माने जाते हैं, लेकिन एक अनदर टूल है वो भी इंपॉर्टेंट माना जाता है on the behalf of taxonomy, और वो है हमारा एफिनिटीज। क्लियर बात यहाँ पे। एफिनिटीज को इसलिए कंसिडर किया जाता है क्योंकि एफिनिटीज जो है वो हमारी हेल्प करता है for the study in evolution. यानी कि अगर हम किसी भी प्लांट के उद्विकास को या ओरिजिन को देखना चाहते हैं तो अब ऐसा तो नहीं है कि आप उस प्लांट से ही पूछ लेंगे कि हाँ आप बताइए आप कब ओरिजिनेट हुए, किससे ओरिजिनेट हुए। अगर ऐसा होता तो हम taxonomy क्यों पढ़ते हैं, हम तो ईजिली बता देते हैं। यानी कि ऐसा होता नहीं है। तो अब हम क्या करते हैं, एक ऐसी प्रोसेस का यूज़ करते हैं जिससे हम उसके समानता और असमानता के बेस पर उसके इवोल्यूशन को देख पाते हैं, समझ पाते हैं, और इसी प्रोसेस को नया नाम दिया जाता है, that is the affinities. Clear बात यहाँ पे। तो यानी कि taxonomy के चार पैरामीटर्स हमें फॉलो करने पड़ते हैं। पहला है identification, second nomenclature, third classification and fourth one is affinities. Students, यहाँ पे आपने बार बार मैं बोल, बोलता जा रहा हूँ taxonomy, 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 तो क्या taxonomy पहले से ही था क्या? नहीं, because ये वीडियो जो है वो इसका हिस्टोरिकल वीडियो है, इसमें हम रूल्स के बारे में भी बात करेंगे और taxonomy के जो टूल्स हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन पहले हम थोड़ा हिस्ट्री के बारे में तो बात करें, होता क्या है ये। तो क्या taxonomy पहले से ही था? नहीं, इसका मतलब पहले कुछ और था, तो हम पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं, then आगे हम हमारी taxonomy तो स्टार्ट कर ही रहे। तो बने रहिए आप इस वीडियो में।
ये आ चुका हमारा जो पहले का सिस्टम हम कह सकते हैं कि इसके बेस पर जीवों को पहले पढ़ा जाता था, स्टडी की जाती थी उनकी। तो इसमें सबसे पहले नाम आपको दिखाई दे रहा होगा old systematics. What is the meaning of old systematics? नाम से पता चल रहा है ओल्ड का मतलब पुराना है, और सिस्टेमेटिक्स वर्ड जो है वो आया है सिस्टेमा, एक ग्रीक वर्ड है जिससे, और सिस्टेमा का सीधा से मतलब होता है जीवों का नियमित व्यवस्था, मतलब एक रेगुलर अरेंजमेंट, एक lawful arrangement of the organism is systema. यानी कि नाम तो सही दिया है क्योंकि इसके अंदर हमें जीवों को पहले अरेंज तो करना पड़ेगा ना, जब ही तो आप उसको पढ़ पाएंगे। ऐसा तो नहीं है कि इस पूरे की पूरे अर्थ के ऊपर एक ही प्लांट है जिसको आप इजीली पढ़ लेंगे, बहुत सारे हैं, आधे तो हमने अभी तक देखे भी नहीं। यानी कि पहले आप उनको अरेंज करेंगे, देनी तो उसकी स्टडी करेंगे, इसलिए इसका नाम हमने यहाँ पे क्या रखा है, सिस्टेमेटिक्स। क्लियर बात यहाँ पे। बट ओल्ड क्यों बोला है? क्योंकि ये पहले के नियम इसके अंदर रखे गए हैं तो ये हमारे लिए कम यूजफुल हैं। पहले एक बार पढ़ लें, होते हैं। What is the systematics, पहले उसकी डेफिनेशन आपको आना जरूरी है। सिस्टेमेटिक्स क्या होता है? किसी भी जीव का इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स, then उसका कंपैरिजन, then उसके डाइवर्सिटी, इन तीनों चीज़ों के बारे में जो स्टडी करता है, तीनों चीज़ों के बारे में जो डिटेल्स आपको देता है, उसी को हम क्या कहेंगे, सिस्टेमेटिक्स कहेंगे। That means जीवों की विविधता और उनके तुलनात्मक एवं उद्विकासीय संबंधों का स्टडी ही क्या कहलाता है, सिस्टेमेटिक्स कहलाता है। इसको हमने ओल्ड इसलिए कहा क्योंकि इसके अंदर पुराने लोग थे, पुरानी थिंकिंग थी, पुराने नियम थे। और वो नियम में से एक नियम आपको मैं बता रहा हूँ कि इसके अंदर एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स को इंक्लूड किया जाता है, या यूँ कहें कि एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स के बेस पर जीवों को क्लासीफाई किया जाता है। वो कौन-कौन से हैं, एक बार एग्जांपल आप देख लीजिए, आप खुद समझ जाएंगे कि ये कितना यूजफुल था। Root, stem, leaves, flower and etcetera. यानी कि जड़, तना और पत्ती और फूल के बेस के ऊपर आप पादप को क्या क्लासीफाई कर सकते हैं? नहीं। ऐसे बहुत सारे प्लांट्स आपने देखे होंगे जिनके फूल की जो स्मेल है, फूल के जो एक तरीके से हम कहें कि जो एलिमेंट्स हैं, रूट्स हैं, स्टेम है, लीव्स हैं, वो एक जैसी दिख जाती हैं। तो इसका मतलब फिर तो हमारे लिए सारी चीज़ें एक जैसी हो जाएंगी, तो ये तो बहुत गलत हो जाएगा। इसलिए ओल्ड सिस्टेमेटिक्स कम यूजफुल रही हमारे लिए। बट हम बात करते हैं हमारा न्यू सिस्टेमेटिक्स, हम तो मॉडर्न है ना, तो न्यू सिस्टेमेटिक्स पढ़ेंगे। न्यू सिस्टेमेटिक्स की बात की जाती है तो न्यू सिस्टेमेटिक्स जो है वो दिया है जूलियन हक्सले ने 1940 के अंदर, जबकि ओल्ड सिस्टेमेटिक्स या यूं कहें कि सिस्टेमेटिक्स वर्ड जो है वो दिया था लीनियस ने, कैरोलस लीनियस ने। न्यू सिस्टेमेटिक्स है, नए नियम थे और अच्छी बात है, नियम भी अच्छे थे इसमें। कैसे हैं वो देखें कि इसके अंदर हम प्लांट के एक्सटर्नल एंड इंटरनल दोनों करेक्टर्स लेते हैं। इसके अंदर हम प्लांट की सेल की स्ट्रक्चर भी इंक्लूड करते हैं, साथ ही हम उसके इवोल्यूशन प्रोसेस को भी लेते हैं, साथ ही हम उसकी इकोलॉजिकल सिचुएशन के बारे में भी बात करते हैं।
यानी कि इसमें तो बहुत सारी चीज़ें हम इंक्लूड कर रहे हैं और इसी वजह से ये हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है, बहुत अच्छी मानी जाती है। Because हमने इसमें एक पर्टिकुलर करेक्टर्स के बेस पे काम नहीं किया, हमने इसमें बहुत सारे करेक्टर्स यूज़ में लिए हैं। और इस इतने सारे करेक्टर्स अगर आप यूज़ में ले रहे हैं किसी भी जीव को क्लासीफाई करने के लिए, तो ये आपको एक अच्छी नॉलेज ही देता है, या यूँ कहें कि एक बिल्कुल राइट नॉलेज आपको देता है। इसी वजह से इस न्यू सिस्टमेटिक्स का यूज जो है वो किस में किया जाता है, किसी भी प्लांट के इंटर रिलेशनशिप्स के बारे में पता लगाने के लिए भी किया जाता है। यानी कि प्लांट में भी रिलेशनशिप्स होते हैं, आप ये मान के चलिए, ह्यूमंस तो कहाँ, प्लांट्स में भी रिलेशनशिप्स हैं। तो इन रिलेशनशिप्स का पता लगाने के लिए भी तो हमें कुछ ना कुछ नियम जो हैं वो फॉलो करने पड़ेंगे, और वही नियम है न्यू सिस्टमेटिक्स। क्लियर बात यहाँ पे? और यही रीजन है कि न्यू सिस्टमेटिक्स को हम अच्छा मानते हैं, because इस न्यू सिस्टमेटिक्स के अंदर हम मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स के साथ साथ हम यहाँ पे इवोल्यूशन, साथ ही यहाँ पे हम जेनेटिकल करेक्टर्स को भी यहाँ पे इंपॉर्टेंस देते हैं। और यही रीजन है कि जहाँ पे इवोल्यूशन और जहाँ पे जेनेटिकल करेक्टर्स को इंपॉर्टेंस दिया जाता है, वही हमें ऑथेंटिक नॉलेज जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं। क्लियर बात यहाँ पे, इसलिए न्यू सिस्टमेटिक्स को अच्छा माना जाता है। तो ये हमारा थॉट्स हम कह सकते हैं कि पहले ऐसा काम होता था और अब ऐसा काम होने लग गया, तो ओल्ड सिस्टमेटिक्स इग्नोर हो चुकी है, न्यू सिस्टमेटिक्स को अप्लाई किया गया है और इसी के बेस पर आगे taxonomy को पढ़ा जाता है। नेक्स्ट POINT आपका यहाँ पे है कि what is the practical significance of taxonomy, यानी कि कभी-कभार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रैक्टिकल taxonomy मतलब taxonomy का जो सिग्निफिकेंस है वो क्या है। तो सिग्निफिकेंस इतना सा है कि इसकी हेल्प से हम अज्ञात जीवों को पहचान सकते हैं, यानी कि आइडेंटिफाई the unknown organism, यानी कि अगर हमें कोई जीव मिलता है तो हम उसको इसके बेस पर या इसकी हेल्प से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्लियर बात यहाँ पे। कुछ इसमें इंपॉर्टेंट जो आपके एक तरीके से हम कहेंगे जीके की बातें दी गई हैं वो देख लीजिए। सजीवों में सबसे ज़्यादा जो डाइवर्सिटी है वो हमें कहाँ मिलती है, उष्णकटिबंधीय जो वन है वहाँ पे देखने को मिलती है। सजीवों की डाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा है। दूसरे नंबर पर वो है कोरल रीफ, मतलब कोरल रीफ के अंदर जो हमारी डाइवर्सिटी है वो हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। अब तक 1.7 मिलियन से 1.8 मिलियन तक जो ऑर्गेनिज्म है उनकी खोज हम कह सकते हैं कि वो हो चुकी है। क्लियर बात यहाँ पे। नेक्स्ट POINT हमारा है यहाँ पे और वेरी इंपॉर्टेंट POINT है, that is the nomenclature. Nomenclature की अगर बात की जाती है, तो nomenclature के लिए सबसे जो अच्छी और सूटेबल जो हमारी टेक्नोलॉजी है वो है यहाँ पे Binomial सिस्टम, द्विनाम पद्धति। इसके बारे में आपको Animal taxonomy की वीडियो में भी देखने को मिल जाएगा, वो उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जो Animal taxonomy पढ़ना चाहते हैं वो वहाँ से देख सकते हैं। द्विनाम पद्धति को सबसे पहले जो प्रपोज किया था वो किया था गैस्पर्ड बॉहिन ने। अपनी बुक का नाम यहाँ पे दिया है उन्होंने, पाइनेक्स थिएटर बॉटनिका। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है डायरेक्ट एग्जाम में कि गैस्पर्ड बहिन की कौन सी पुस्तक जो है वो लिखी गई थी, वो थी पाइनेक्स थिएटर बॉटनिका। जबकि इसको सबसे ज़्यादा और सबसे सटीक तरीके से जो एक्सप्लेन किया था वो किया था कैरोलस लीनियस ने। अपनी बुक, इनकी जो बुक थी वो थी स्पीसीज प्लांटेरम। स्पीसीज प्लांटेरम के अंदर इन्होंने Binomial nomenclature के बारे में एक्सप्लेन किया है और इसी वजह से इनको founder of the binomial system भी कहा जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट POINT है ये कि who is the founder of binomial system. Species Plantarum की अगर बात की जाती है तो स्पीसीज प्लांटेरम सबसे पहले 1 मई 1753 के अंदर क्या हुई है, पब्लिश हुई है। यानी कि अगर 1 मई सत्रह सौ तिरपन से पहले कोई भी पौधे का नाम आपको मिलता है, यानी कि टाइम के साथ आपको देखना है, अगर वो मिलता है तो वो साइंटिफिकली मान्य नहीं है, that means scientifically वो इनलीगल है। Because 1 मई सत्रह सौ तिरपन के बाद में ये बुक पब्लिश हुई है, then उसके बाद में ही कोई भी नाम जो है वो आपको साइंटिफिकली अप्रूव मिलेगा। इसी के साथ लीनियस ने अपनी इस बुक में सिस्टेमा नेचर, एक अलग बुक लिखी थी उन्होंने। सिस्टेमा नेचर के अंदर जो इनके टेंथ एडिशन था, उस टेंथ एडिशन में इन्होंने जो एनिमल्स का जो नाम है वो भी यूज़ में लिए हैं। और इसका जो टेंथ एडिशन है वो पब्लिश हुआ था 1 अगस्त 1758 में। इसलिए 1 अगस्त सत्रह सौ अट्ठावन के बाद से ही जंतुओं के नामकरण को माना जाता है। तो ये कुछ नॉलेज हैं, एक तरीके से हम कहें इन्फॉर्मेशन है, बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनसे, तो इसलिए आप इनको थोड़ा सा याद रखें। 1753 में प्लांट है, 1758 में एनिमल्स हैं। क्लियर बात यहाँ पे। बुक अलग-अलग है दोनों की, Species Plantarum for the plant and Systema Nature for the animals. Next point हम बात करते हैं यहाँ पे, वो है ICBN, International Code of Botanical Nomenclature. ICBN की अगर बात की जाती है तो ICBN एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है, एक तरीके से हम कह सकते हैं, और यही जो है नियम देता है प्लांट के nomenclature के लिए। ICBN सबसे पहले जो लागू हुआ था वो हुआ था 1961 के अंदर। पादप नामकरण से संबंधित जितने भी नियम हैं वो सारे के सारे नियम कौन देता है, ICBN देता है। और सबसे पहले ये लागू कब हुआ था, 1961 में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके रूल्स के बारे में।
तो रूल्स की अगर बात की जाती है तो द्विनाम पद्धति के अनुसार प्रत्येक जाति के नाम में दो शब्द या दो घटक होते हैं। पहला जो नाम होता है, घटक होता है, वो होता है इसमें जेनेरिक नेम, यानी कि जो कि जीनस के नेम को बताता है, और सेकंड होता है स्पेसिफिक एपिथेट, जो कि जाति के नाम को बताता है। एग्जाम्पल साथ के साथ इसमें दिए हुए हैं। एग्जाम्पल है सोलेनम ट्यूबरोसम, आलू का वैज्ञानिक नाम है। तो इसमें सोलेनम जो है वो जेनेरिक नेम है, जबकि जो हमारा ट्यूबरोसम है वो स्पेसिफिक एपिथेट है। दूसरी बात, एक और एग्जाम्पल है इसमें मेंजीफेरा इंडिका, जो कि मैंगो का साइंटिफिक नेम है। तो इसमें मेंजीफेरा जो है वो जेनेरिक नेम है, जबकि indica is a specific epithet. तो पहला नियम है ये कि जाति का अगर आप नाम लिखते हो किसी भी जाति का, तो उसके नाम में दो शब्द होंगे, पहला वंश का नाम होगा और सेकंड होगा स्पेसिफिक एपिथेट। वंश का नाम जो है वो हमेशा कैपिटल लेटर से आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको इसमें दिख रहा है एस कैपिटल है, एम कैपिटल है। Then इसके बाद में जो स्पेसिफिक एपिथेट के नाम है वो स्मॉल से स्टार्ट होंगे। क्लियर बात है यहाँ पे। सेकंड नियम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो है कि पादप नामकरण में ये टोटोनेम्स जो है वो मान्य नहीं है। टोटोनिम्स का मतलब क्या होता है एक बार आप देख लीजिए। टोटोनिम्स का सीधा सा मतलब होता है कि वो नाम जिनमें जेनेरिक और जिनमें स्पेसिफिक एपिथेट सेम होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, टोटोनिम्स कहते हैं। और यहाँ पे टोटोनिम्स मान्य नहीं है। एक एग्जाम्पल आपको इसमें दिख रहा होगा, मेंजीफेरा मेंजीफेरा, यहाँ पे दोनों सेम है, इसी वजह से ऐसे नाम भी यहाँ पे मान्य नहीं होते। यानी कि अगर आप किसी भी प्लांट का नाम रखते हैं तो आप सेम नहीं रख सकते। बट आपको मैं नॉलेज दे देता हूँ कि जो एनिमल्स होते हैं उन एनिमल्स के अंदर ये नाम जो है वो मान्य होते हैं। That means animal में अगर सेम हो जाएंगे तो सेम मान्य होते हैं। तो ये थोड़ा सा बहुत इंपॉर्टेंट POINT है, वो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, जो कि आपको मैंने बता दिया कि जेनेरिक नेम का पहला अक्षर बड़ा होगा जबकि स्पेसिफिक का छोटा होगा, जो कि आपको दिख रहा है। लेकिन यदि स्पेसिफिक एपिथेट किसी व्यक्ति के नाम के ऊपर है तो उसको आप बड़े अक्षर से ही लिखेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट POINT है। जैसे कि आइसोइटिस पंती, पंती एक वैज्ञानिक का नाम है यहाँ पे पंत जिसे हम कह सकते हैं, इसलिए यहाँ पे पी को क्या लिखा गया है, बड़ा लिखा गया है। वेरी इंपॉर्टेंट POINT है स्टूडेंट्स। रूल्स आपको याद होने ज़रूरी हैं। बहुत बार डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत बार डायरेक्ट भी पूछे जाते हैं, एमसीक्यू टाइप्स। तो अगर किसी व्यक्ति के नाम से अगर ये है तो इसको बड़े से लिखेंगे हम। सेकंड POINT और वेरी इंपॉर्टेंट रूल है फोर्थ, कि जब आप इस वैज्ञानिक नाम को हाथ से लिखते हैं तो हाथ से लिखते समय या टाइप करते टाइम आपको दोनों नामों को अलग-अलग क्या करेंगे, आप इनको अंडरलाइन करते हैं। Very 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 important point है कि अगर जब इन नामों को आप हाथ से लिखते हैं तो आप इन दोनों नामों को अलग-अलग दूर-दूर लिखेंगे और इनको क्या करेंगे, आप अंडरलाइन करेंगे। लेकिन अगर इनको प्रिंट किया जाता है तो प्रिंट करने के टाइम इनको क्या लिखा जाता है, तिरछा, इटैलिक्स फॉर्म में, जो कि इनकी लेटिन ओरिजिन को दर्शाते हैं। जैसे कि आपको इसमें जितने भी नाम दिख रहे होंगे सारे के सारे इटैलिक्स फॉर्म में हैं, तिरछे आपको दिखाई दे रहे हैं क्योंकि ये प्रिंटेड है।
नेक्स्ट POINT, जिस वैज्ञानिक के नामकरण दिया है जिस वैज्ञानिक ने, तो उस वैज्ञानिक का नाम स्पेसिफिक एपिथेट के बाद में भी लिखा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। जैसे कि इसमें लिखा गया है मैंजीफेरा इंडिका लिन। लिन का सीधा सा मतलब है लीनियस, लीनियस ने ये नाम दिया है इसलिए इसको लास्ट में लिखा गया है। नेक्स्ट POINT, वैज्ञानिक के नाम को ना तो अंडरलाइन किया जाता है ना ही इटैलिक्स में लिखा जाता है, मतलब वैज्ञानिक का नाम हमेशा नॉर्मल लिखा जाएगा, जो कि आपको दिख रहा है। देख लीजिए लिन को बिल्कुल सीधा लिखा गया है, कोई भी चेंजेस नहीं है। नेक्स्ट POINT, वैज्ञानिक नामकरण लैटिन व ग्रीक भाषा में होना चाहिए और ये एक्चुअली क्या है, इनके ओरिजिन को बताते हैं। इनको डेड लैंग्वेज माना जाता है इन the science, इसलिए ये, ये तो या लैटिन में होंगे या ये ग्रीक भाषा में होते हैं। क्लियर बात यहाँ पे। और नया POINT यहाँ पे हमारे पास है कि नए खोजे गए पादप का टाइप स्पेसिमेन या हर्बेरियम शीट जो है वो ड्राई गार्डन में रखा जाना चाहिए। ये भी इंपॉर्टेंट POINT है, यानी कि जो प्लांट आप नया डिस्कवर कर रहे हैं उस प्लांट को आप हर्बेरियम शीट बना करके हर्बेरियम में रखेंगे। हर्बेरियम क्या होता है? It is the dry garden. इसके बारे में भी हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये टोटल आठ नियम जो है वो ICBN ने दिए हैं for the nomenclature of plant. अगर आप इन आठ नियमों को फॉलो करते हैं तो आपको नामकरण करने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। नेक्स्ट POINT हम बात करते हैं टैक्सोनॉमिकल टूल्स के बारे में। टैक्सोनॉमिकल टूल्स की बात की जाती है तो टैक्सोनॉमिकल टूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि इनकी हेल्प से हम प्लांट को प्रिजर्व कर पाते हैं for the future, for the study. तो सबसे पहले टूल्स में पहला हमारे पास आता है हर्बेरियम। हर्बेरियम एक ऐसा परफॉर्मा है जिसके अंदर प्लांट को क्या किया जाता है, एक नमूना उनका कलेक्ट किया जाता है, उनको कागज़ की सीट पर सुखाकर प्रेस करके प्रिजर्व करते हैं। इसकी साइज आपको याद रखनी है 11.5 बाई 16.5 इंच, ये साइज फिक्स होती है। इस पर एक लेबल लगा होता है जिस पर कलेक्टिंग डेट होती है, प्लेस होता है, इंग्लिश में और लोकल नेम, वर्नाकुलर नेम जो है वो लिखे हुए रहते हैं, कलेक्टर का नेम भी लिखा हुआ रहता है इसमें। एंड हर्बेरियम taxonomy वर्गीकी के लिए इमीडिएट रेफरेंस सिस्टम प्रोवाइड करवाता है। कई कबार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is the use and what is the practical significance of herbarium. It is the provide immediate reference system. यानी कि अगर आप किसी भी प्लांट के बारे में तुरंत देखना चाहते हैं, तुरंत कुछ पता लगाना चाहते हैं, तो आप हर्बेरियम में जाकर के या हर्बेरियम की हेल्प से पता लगा सकते हैं। क्लियर बात है आपने। सेकंड POINT इसमें है बॉटनिकल गार्डन। बॉटनिकल गार्डन के अंदर भी क्या किया जाता है, स्पीसीज को पहचानने के लिए उगाया जाता है, जिस पर लेबल होता है। लेबल में उसके अंदर बॉटनिकल नेम, उसका साइंटिफिकल नेम और उसके फैमिली का नाम लिखा हुआ रहता है, जो कि हेल्प करते हैं हमारी taxonomy में। नेक्स्ट POINT, museum. Museum में जो स्पेसिमेंट्स हैं वो प्रिजर्व किए जाते हैं एक स्पेसिफिक सॉल्यूशन के अंदर।
प्रिजर्वेटिव्स होते हैं वो, तो ये म्यूजियम भी हमारे लिए टैक्सोनॉमिकल टूल्स का काम करते हैं। नेक्स्ट POINT हमारा है इसके अंदर जू या जो भी हमारे एनिमल हाउसेज हैं जहाँ पे उनको रखा जाता है, वो भी हेल्प करते हैं। और लास्ट POINT हमारा है इसके अंदर कीज़ एंड चाबी। What is the meaning of keys? तो स्टूडेंट ध्यान रखना, कीज़ का सीधा सा मतलब होता है कि कीज़ जो है एक ऐसा टैक्सोनॉमिकल टूल है जो कि हम प्लांट की समानता और असमानता के बेस पर बनाया जाता है। यानी कि प्रत्येक कीज़ के अंदर, यानी कि इंडिविजुअल और ईच कीज़ में हमेशा क्या होते हैं, दो सेंटेंस लिए जाते हैं जो कि एक तो उसके सिमिलरिटीज़ को शो करेगा और दूसरा उसकी असमानता को शो करता है। और इसी के बेस पर इन दोनों सेंटेंस को क्या कहा जाता है, कपलेट कहा जाता है। तो ध्यान रखना कि कीज के अंदर जो हमारे विपर्यासी लक्षण होते हैं उनको क्या कहा जाता है, कपलेट कहा जाता है। प्रत्येक जो कीज होती हैं वो एक लीडर का काम करती है, लीड का काम करती हैं, और इसी के बेस पर हम प्लांट को ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्लियर बात यहाँ पे? तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसमें हमने taxonomical history, taxonomical rules, ICBN rules के बारे में बात की है। नेक्स्ट वीडियो हमारी होगी क्लासिफिकेशन के लिए, जिसको हम अलग से बनाएंगे। Thank you students, इतनी देर वीडियो में बने रहने के लिए thank you so much.